हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं सेक्षियाइट्रिस्ट हूं सेक्सवलाजिस्ट एनलपी ट्रेनर हिपनो थेरेपिस्ट और कोछ हूं मैं अकुला में प्रैक्टिस करता हूं और मैं आपसे बात करने माला हूं कि हमारी भावना है जो है एमोशन्स वो हमारे बदन के ओपर कैसा परिणाम करती है वो तक आए कि हर व्यक्ति को दुनिया के हर व्यक्ति को खुद के बारे में एक गुस्सा अपराधीपन की भावना तीवर स्वरुप का द्वेश और मैं इतना अच्छा नहीं हूं ऐसे विचार बार बार आते रहे हैं अपरिसे बोलता हूं घुस्सा खुद के बारे में खुन्स अपराधीपन की भावना है तो मैंने कुछ तबी गल्दी की है और वह हम पकड़ के बैठ हूं और मैं इतना अच्छा नहीं हूं अपने प्रती क्रोध आना और वो दिमाग म पखा है विद्धा के रातना पकका और वो जो है वो यदि हम छोड़ देते हैं यदि हम उसको फ्री कर देते हैं अपने आपको यह जो भावना यह बिचार जो है इसे यह हम फ्री कर देते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि कैंसर भी ठी हो जाए क्योंकि हमारे brain में हमारे subconscious mind में हमारे अंतर मन में ये बहुत ही पक्का बैठा हुआ है हम खुद के उपर प्यार नहीं करते हैं खुद के उपर हमको बहुत बड़ा घुसा है कुछ तो भी पकड़के बैठे है कोई गल्दी की होंगी कुछ तो भी ऐसा है कि जो अपने आपको अंदर से लगता है कि मैं ठीक नहीं कर रहा हूँ या कुछ अपराहणिकता अंदर है तो याप वो छोड़ देते हैं जो अतीत का सब छोड़ देते हैं और अपने आपके उपर प्यार करना चालू कर देते हैं कि जो मैं जैसा भी हूँ वैसा हूँ और मैं खुट के उपर प्यार करता हूँ और को गुसा अप्रादीपन की बावना चाल चोड़ देना चाल रिलीस करना वो अतीत से जो आई हुई है तो काफी सारी बिमारी यां ठीक हो सकती ऐसा भोला जाता है कि खुट के उपर प्यार करना और अपने आपको माफ कर देना यह बहुत बड़ी दवा है कोई भी विमारी की क्योंकि ब्रेन में सब्ज़ो यह पक्का बैठा हुआ है अंदर यह भावना है पक्की बैठी हुए वीचार पक्के बैठे है तो ब्रेन कहां एक्स्प्रेस करेगा वो जो अंतरमन है वो एक्स्प्रेस कहां करेगा वो एक्स्प्रेस करने के लिए उसको एक ही जगए वो है अपना बदन है और बदन से एक्स्प्रेस करेगा बदन से बाहर आएगा तो वो फिर बदन से बीमारी के रूप में बाहर आता है हमको हमारे पेरेंट्स के बारे माबाग के बारे में बहुते गुछसा रहता है कुछ-कुछ लोगों को उन्होंने यह नहीं किया, उन्हों नहीं किया, उन्हे एसा करना जाहिए था उन्हें रुख्यां रुख्यक्सान बेदाई, इन्हें मेरी परिवरष बराबर किया और मेरी गलत आदतनी रचाहिक अज़य मिही है। 18-25 के विश्व के बच्चे आते हैं और उनको बहुत सारा घुस्ता अपने मागाउख के बारे में और फिर वो बदन से बाहर निकलता है, बीमारी के स्वरूप में रो सकता है कि उनको दमे की बीमारी हो जाएंगी, सांस पुलने की बीमारी, एटेक, हार्ट एटेक आजाएंगा, ब्लेड प्रेशर आएंगा, डाइपेटेस हो जाएगा, सुवर की बीमारी है, या सरदर्द है, हेडेक, माइग्रेन, बॉड़ी एक्स, पेंस, मालब सब तरह की बीमारी है, इवन कैंसर, इरिटेबल बॉड़े, पेट में दर्थ, काफी बार टॉइलेड को जाना, धकार आना, एसिडिटी हो जाना, इसी काभी सारी बीमारी होती रहती है, जो पेरेंस के बार में खुन्नत है, यदि मैं हरेक को बोलता हूँ, आप, यदि आपके पेरेंस के साथ में बातचीत करते हैं, और उन्होंने जो भी आपके साथ में बरताव किया, जैसी भी आपकी परवरिश की, उन्होंने उनका सर्वत्तन दिया, उनकी जो बुद्धी चल रहे थी, उनको जितना जिमाक था, उनको जितना तजरुबा था, वहां से उन्होंने आपके अच्छे के लिए जो करना था, ओकिया, कोई भी माबाप अपने बच्चे के खिलाप कुछ भी नहीं करेगा, या अपने बच्चे का नुकसान होगा, ऐसा कोई भी नहीं करेगा, तो जी माबाप आपके ऐसा क्यों behavior करते हैं, ऐसा बरताओ क्यों करते हैं, यदि आपको जानना है, तो आप उनके साथ में बैठो, उनको पूछो कि उनके बच्च्पन में क्या होगा था, उनकी परवरिश कैसी की गए तो मालूम पढ़ेंगा कि यह ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो माबाप का जो माबाप के विए गुस्सा है, जो खुंदनस है, समझे होती है तो वो निकालना, उनको माफ कर देना, लोगों को माफ करना और खुद को माफ करना यह बहुत बड़ी अच्छी दवाई है, और वो दवाई हम लेते हैं तो बहुत सारा फिड़म मिलेगा, ऐसा बोलते हैं कि अतीत से सब यह आ रहा है, अतीत से मुक्त हो जाए, पांस से मुक्त हो जाए, और जो भी आपके दिमाज में, आपके प्रतिद्वेश, मत्सर, खुस्सा, अपरादीपन की भावना, मैं अच्छा नहीं हूँ, मैं अक्यला हूँ, यह भावना है, यह तो बहुत बड़ी, मतलब बड़ी-बड़ी भीमारियां अच्छे हो सकती है, हो सकता है कि दभा फूरी बनने होगी, मगर काफी सरी दभाई भी बन हो सकती है, पर आप एक अच्छा जीवन जी सकते है, आपको यह लिगारी नहीं है, तो बिमारी हूंगे नहीं, और है कोई बिमारी और यहीं मैं बोलता हूं ऐसा यहीं कर लिया, जिसके प्रतिक घुसा है उसके साथ में बात करो, माफी मांग लो, माफ कर दालो, पुरा हो जाओ, कम्प्लीट हो जाओ उसके साथ में, वहाँ जवाबदारी लोग खुद, खुद के उपर, तो मेरी वज़े से हुआ है और यहीं उस तरह कायरी आप करते हो, लोगों से प्यार करते हो, अपने आपके उपर प्यार करते हो, लोगों को माफ करते हो, अपने आपको माफ करते हो, तो एक अच्छा जीवन आप जी सकते हो, आप जैसे है, वैसे है, और जैसे नहीं है, वैसे नहीं है, अपने आपके आपके उपर त्यार करना सिखो ताकि दुनिया में एक वेट्टी एसर हेंगा कि जो आपके उपर त्यार करना है आप वे लिए अच्छा लगा तो जरूर शेर करो लाइक करो सब्सक्राइब करो थैंक्यू भेज मच्छ